नमस्कार, मैं doctor Bihari Lal Soni, assistant professor A B S T government college Barmer. आज अपन B Com second year section A and B accounting paper first corporate accounting का यूनिट थर्ड में कल जो चैप्टर पढ़ा उसे आगे। अब है कल अपने कंपनियों का एकीकरण क्या है, संविलियन क्या है, बाह्य पुनर्निर्माण क्या है, आंतरिक पुनर्निर्माण क्या है, इसके बारे में पढ़ा। आज अपन देखेंगे कि merger नेचर का जो रिकंस्ट्रक्शन है, रीस्ट्रक्चरिंग है, पुनर्निर्माण है merger नेचर के बारे में वो पढ़ेंगे। अमालगमेशन का कल अपन ने अर्थ पढ़ा था कि दो या दो से अधिक कंपनियां का समापन होकर नई कंपनी की स्थापना होती है, वो अमालगमेशन है। अब अमालगमेशन भी दो नेचर का है, एक merger नेचर का विलय के स्वभाव का, एक क्रय के स्वभाव का। विलय के स्वभाव का एकीकरण वो कहलाता है जो निम्न पांच शर्तों को पूरा करे। पांचों शर्तें पूरी करनी जरूरी है। पांचों शर्तें पूरी करेगा तो merger नेचर का है, उनमें से एक भी शर्त अधूरी रही तो वो परचेज नेचर का हुआ। पांचों शर्तें क्या है? पहला है विक्रेता कंपनी, वेंडर कंपनी या ट्रांसफरर कंपनी की सभी संपत्तियां दायित्व एकीकरण करने के बाद क्रेता कंपनी के या ट्रांसफरी कंपनी के संपत्तियां दायित्व बन जाएंगे। कहने का मतलब यह हुआ कि जितनी भी क्रेता कंपनी ने संपत्ति खरीद, वेंडर कंपनी की जितनी भी संपत्तियां दायित्व है, वो सारी संपत्तियां दायित्व परचेजिंग कंपनी ले लेगी। दूसरी बात, वेंडर कंपनी विक्रेता कंपनी के इक्विटी अंशधारियों के अंकित मूल्य के कम से कम 90% अंकित मूल्य के अंशधारी क्रेता कंपनी के अंशधारी बन जाएंगे, यानी क्रेता कंपनी के अंशधारी बन जाएंगे। वेंडर कंपनी के इक्विटी अंशधारी के कम से कम 90% इक्विटी अंशधारी क्रेता कंपनी के अंशधारी बनेंगे। तीसरी शर्त है जो प्रतिफल पूर्ण रूप से चुकाया जाएगा वो क्रेता कंपनी इक्विटी अंश में चुकाएगी, लेकिन कोई अंश फ्रैक्शन में आ जाए तो उसके बदले में नकद भी दे सकती है। जैसे शेयर किसी के फ्रैक्शन में आ गया, पॉइंटों में आ गया, तो उसके बदले में नकद दिया जा सकता है। व्यापार चालू रखने का इरादा, मतलब परचेजिंग कंपनी ने जो वेंडर कंपनी का व्यापार खरीदा है वो चालू रहना चाहिए, बंद करने के इरादे से नहीं होना चाहिए। फिर विक्रेता कंपनी की संपत्ति एवं दायित्व पुस्तक मूल्य पर लेगी, यानी बुक वैल्यू पे, बैलेंस शीट में दिया गया मूल्य बुक वैल्यू पे लेगी।
अब एक बार वापिस छोटी से कि परचेज नेचर में पाँच शर्तें साधारण शब्दों में। पहली शर्त है विक्रेता कंपनी की सभी संपत्ति दायित्व क्रेता कंपनी लेगी। तीसरी बात, वेंडर कंपनी के जितने भी अंशधारी है कम से कम 90 परसेंट अंशधारी क्रेता कंपनी के अंशधारी बन जाएगी। क्रेता कंपनी क्रय प्रतिफल के बदले में अंश देगी और कोई अंश फ्रैक्शन में आ जाता है तो उसके बदले में नकद दे सकती है। चौथी शर्त, व्यापार चालू रखने का इरादा। पांचवी शर्त, संपत्ति दायित्व को बुक वैल्यू पे लेगी। तो वो सारी संपत्ति दायित्व बुक वैल्यू पे लेगी। बुक वैल्यू का मतलब बैलेंस शीट में दिया गया मूल्य। अब ये पाँचों शर्तें पूरी करे तो सवाल MERGER नेचर का हुआ। पाँच में से एक या अधिक शर्तें पूरी नहीं करे, भले एक शर्त भी पूरी नहीं की, चार शर्तें कर दी, एक शर्त पूरी नहीं की, तो भी वो सवाल परचेज नेचर का कहलाएगा, क्रय के स्वभाव का एकीकरण कहलाएगा। पाँचों शर्तें पूरी करे, पाँचों में से एक या अधिक शर्तें पूरी न करने पर एकीकरण क्रय के स्वभाव का हो जाएगा। अब एकीकरण का स्वभाव और उसके लेखांकन की विधि, Accounting मेथड। MERGER नेचर में जो लेखांकन विधि है उसका नाम पुलिंग ऑफ इंटरेस्ट मेथड है। परचेज नेचर में एकीकरण में मेथड है परचेज मेथड। तो आज अपन ने किस पे डिस्कस किया कि अमालगमेशन क्या था। अमालगमेशन दो या दो से अधिक कंपनियाँ का समापन होकर नई कंपनी बनती है, वो अमालगमेशन था, कल अपन ने पढ़ा था। वो दो प्रकार का, एक MERGER नेचर का, एक परचेज नेचर का। MERGER नेचर में क्या के पाँच कंडीशन है, उन पाँचों कंडीशनों को पूरा करें तो MERGER नेचर। उन पाँचों कंडीशन में एक आधी भी कंडीशन पूरी नहीं होती है तो वो परचेज नेचर। फिर विधियाँ पढ़ी, विधियों में क्या पढ़ेगा, विधियों में है कि यदि MERGER नेचर का है तो Accounting विधि पुलिंग ऑफ इंटरेस्ट मेथड है, यदि वो परचेज नेचर का है तो मेथड परचेज मेथड है। अब इसको कॉपी में जैसे किताब में दिया हुआ है वैसे एक बार शॉर्ट शॉर्ट में मैंने लिखा है, पूरा डिटेल किताब में है, इसकी एंट्रियाँ भी है। एंट्रियाँ जिस कंपनी का समापन होता है उसमें रियलाइजेशन अकाउंट खुलता है। रियलाइजेशन की लगभग लगभग एंट्रियाँ फर्म के समापन जो बी कॉम फर्स्ट ईयर पढ़ा वैसा वैसी है, फर्म के समापन की जैसी ही एंट्रियाँ हैं। रियलाइजेशन का अकाउंट से मध्य बंद होती है, उसके बारे में अपन डिस्कस करेंगे। और आज अपन ने MERGER नेचर के बारे में देखा, दोनों प्रकार पढ़ी, शर्तें पढ़ी, मेथड पढ़ी कि इसके लिए कौन सा Accounting विधि है, इन सब का अध्ययन अपन ने किया। धन्यवाद। अब अपन इसको आपको भी नोट कर लीजिए, लिख लीजिए। धन्यवाद। Thank you.